जय हिंद साथियों साथियों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपने SSC Phase12 की जो वैकेंसी आई है उसके लिए फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं और आपका फॉर्म जो है एक्सेप्ट हुआ है या नहीं हुआ है, एप्लीकेशन स्टेटस कैसे चेक करना है, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो सर्वप्रथम मोबाइल स्क्रीन में आना है, गूगल क्रोम ब्राउजर में S S C dot G O V dot in डाल के सर्च करोगे तो यहाँ फर्स्ट ही ऑप्शन दिखाई देगा S S C dot G O V dot in का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो एस एस सी की जो न्यू साइट ओपन होगी वहां पर आपको ले जाएगा, जहां से आप एसएससी की जो है अपना एप्लीकेशन स्टेटस आसानी से चेक कर पाओगे। एप्लीकेशन स्टेटस चेक करने के लिए आपको लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना पासवर्ड फिल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना पासवर्ड फिल करके जो है लॉगिन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा, इसमें आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना पासवर्ड फिल कर लेना है। पासवर्ड फिल करने के बाद आपको जो है अपना कैप्चा कोड फिल करके लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सारा कुछ यहाँ फिल कर लेंगे उसके बाद आप लॉगिन के बटन पे क्लिक करेंगे तो एसएससी की जो न्यू साइट बनाई गई है जहाँ से आप आसानी से अपना फॉर्म अप्लाई किए होंगे वहाँ पर आपको ले जाएगा। तो जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आपकी प्रोफाइल जो है ओपन हो जाएगी। प्रोफाइल ओपन होने के बाद जो है आपकी जो है पूरी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप जितने भी एसएससी का फॉर्म अप्लाई किए होंगे उन सभी का जो है एप्लीकेशन स्टेटस आसानी से चेक कर पाएंगे। तो यहाँ आने के बाद आप देखोगे तो माई आप माई एप्लीकेशन का ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा माई एप्लीकेशन, तो आपको इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी करंट प्रेजेंट टाइम पे वैकेंसियाँ चलती होंगी उन सभी का ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको जो है selection post phase 11 examination का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसकी जो है डेट बढ़ा दी गई है। अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है तो आसानी से घर बैठे मोबाइल फ़ोन से जो है अपना फॉर्म फिल कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ बहुत सारा ऑप्शन दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ डेट, लास्ट डेट जो है बताई गई है। आप देखोगे तो यहाँ से आप आसानी से अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर पाओगे। तो यहाँ नीचे स्क्रॉल करते हुए आओगे तो यहाँ आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एप्लीकेशन स्टेटस का, उसके बाद यहाँ प्रिंट का ऑप्शन दिखाई देगा। तो आपको जो है इसी एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करना पड़ेगा। एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करने के बाद आप आसानी से चेक कर पाओगे कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या नहीं हुआ है, आपका एडमिट कार्ड आएगा या नहीं आएगा। जैसे ही आप एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार से आपका डिटेल्स ओपन हो जाएगी। यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि आपकी जो है पूरी डिटेल्स जो है एप्लीकेशन की जो है आपकी पूरी डिटेल्स और आपने किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है और यहाँ पर आपका फॉर्म स्टेटस क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पर आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ जो भी आपने पोस्ट के लिए, जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, जिस भी रीजन से किया है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ कंटेंट नॉट वेरीफाई का वेरिफिकेशन स्टेटस दिखाई देगा। उसके बाद आप कितने फॉर्म अप्लाई किए हैं यहाँ पर दिखाई देगा, रजिस्ट्रेशन नंबर दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ एप्लीकेशन स्टेटस में जो है आपको एप्लीकेशन स्टेटस में जो है कंटेंट not verified का ऑप्शन दिखाई देगा। आप जो है यहाँ देख सकते हो सभी के एप्लीकेशन में कंटेंट not verify का ऑप्शन दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ कंप्लीट दिखाई देगा, फोटो और सिग्नेचर जो है अपलोड आपको दिखाई दे रहा होगा। तो आप आसानी से यहाँ पर अगर कुछ इस प्रकार से आपका दिखाई दे रहा है तो आपका हंड्रेड परसेंट है कि आपका एडमिट कार्ड आएगा। आपको परेशान नहीं होना है। यहाँ पर पेमेंट स्टेटस भी दिखाई देगा। आपने अभी तक पेमेंट किया होगा तो यहाँ आपका हंड्रेड रुपये यहाँ पर दिखाई देगा। अगर नहीं किया होगा तो यहाँ पर आपका पेमेंट स्टेटस नहीं दिखाई देगा। तो आप देख सकते हो कुछ इसी प्रकार से आपका जो है दिखाई देगा। तो आपका हंड्रेड परसेंट है कि एडमिट कार्ड आएगा, जारी होगा। अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है तो घर बैठे मोबाइल फ़ोन से जो है आप अप्लाई कर सकते हो। चैनल पर बहुत सारे वीडियो हैं तो आप।